मैं सबसे पहले आप सबका और कन्योज की जंता का आप सबका बहुत बहुत अभार और धन्यवाद देना चाहूंगी कि आपने मुझे यहां से सांसो चुनके भेजा है और एक बासे मुझे पार्टी ने मौका दिया है और आप सबी ने मौका दिया है कि इस बार मैं फिर चुनाम लड़ रही हूँ और मुझे पूरी उमीद है और भरोसा है कि क्योंकि अपको गजबंदन का भी साथ है बहुत मजबूत गजबंदन का साथ है और इस गजबंदन के साथ हम बहुत बहुत ज़ादा वोटों से इस बार संसुत में पहुशने जा रहे हैं कन्योच हमेशा से समाजवाद्य को गर्ड़ रहा है और मैं आपको भरोसा दिलाती हूँ कि जिस तरव कन्योच का विकास हमारी प्राथमिक्दा रहा है आने वाले समय में भी कन्योच का विकास ही हमारी प्राथमिक्दा रहेगा जब समाजवाद्य सरकार बनी थी अब मैं बोलू पहले आप सब शोर बचा लीजें फिर मैं बोलूँगी जितना बचा आजाए अब बोलू अफ़ाद्य समाजवाद्य सरकार ने ऐसे एतहासे काम जरके दिखाए है जो फिछले 70 सालों में किसी भी तरकार ने नहीं करके दिखाए है यह मेरा मानना है ऐसी सरके पुल बिजनी का काम हो चाहे हमारी माताओं मैनों को पेंजन देने का काम हो चाहे गरवती मैलाओं के लिए अमबुलन्स दिलाने का काम हो चाहे 108 आंबुलन्स राने के लिए काम किया गया हो चाहे UP 100 नमबर देने का काम हो ऐसे एतिहासे काम मेरा मानना है और मैं जानती हूँ आप सब कभी यही मानना होगा कि एतिहासे काम किसी भी सरकार ने नहीं करे है और जब से यह डबल इंजिन वाली सरकार आई है तब से मैं माननती हूँ जो भारत माता की जै कहते है हम भी भारत माता की जै कहते है और हमारी भारत माता जो विकास आती है जो अब चाहती है कि उनके बच्चे आगे बड़े तो चाती है कि उनके बच्चे अच्छी नोक्री पाए उस भारत माता को विकास को इन्होंने जंजीरों में जिकर के रख दिया है रखा है कि नहीं रखा है अब ये आप सब की जिम्मेदारी है कि आप को हमारी भारत माता को अजाद कराना है किराएंगे कि नहीं किराएंगे डबल इंजिन वाली सरकार फेल हो गई है कि नहीं होई है इनकी रिपोर्ट कार्ट का समय आ गया है कि नहीं आया है जो लोग मेरी रिपोर्ट कार्ट बना रहे हैं मैं उनसे पूछना चाहती हूँ तो आप सबसे पूछना चाहती हूँ कि मैं सवाल करूंगी आप हा या ना में जवाब देंगे तो रिपोर्ट का नमबर वन जी एस्टी फेल है की नहीं है रोजगार दिये की नहीं दिये नोट बंदी कराई थी फेल है की नहीं है आतंगाद बड़ा है की नहीं बड़ा है नकसलवाद बड़ा है की नहीं बड़ा है मैलाओं के चती अच्चाचार शोशन बड़ा है की नहीं बड़ा है तो आप इनकी रिपोर्ट कार्ड में कितने मार्ग्स रेंगे मैं आप सभी से निवेदन करने आई हूँ कि ये चुनाव बहुती महत्वपून चुनाव होने जा रहा है क्योंकि ये चुनाव देश की दिशा को बदलेगा देश के विकास को आगे ले जाने वाला चुनाव है आपके भविश्य का चुनाव है और अगर इस बार क्योंकि गडबंदन भी साथ है चूख हो गई तो मैं समझती हूँ देश बहुत पिठर जाएगा आप लोग बहुत पिठर जाएंगे और मुझे पूरा फरोसा है कि आप विकास को चुनेंगे और ऐसी धोके बार सरकार ऐसी सरकार जो लोगों के बीच में जो लोगों को लडाती है जो लोग में भ्रम खलाती है जो आपस में लडाती है आप उसको नगारने का काम करेंगे इस बार मैं आप सभी की बहुत अभारी हूँ कि आप सब यहाँ पे आए हैं और जादा गफ मैं ही लोगी क्योंकि राश्टर जी को भी बोलना है तो इनी शब्दों के साथ मुझे पूरा विश्वास है कि आप कर्नोच कर्नोच से समाजवादी पार्टी को जिताएंगे और जो विकास की गंगा यहाँ पे रुप गई है उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे आपका बहुत आपार और बहुत अन्यवाद